हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का paramedical के number one channel study with Ritesh में। स्टूडेंट, आज की क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी क्योंकि आज की क्लास में हम लोग कॉमन एरर से क्वेश्चंस को करेंगे और कॉमन एरर से क्वेश्चन आपके paramedical के एग्जाम में तीन से चार पूछे जाते हैं। कॉमन एरर जो कि ग्रामर का पार्ट माना जाता है बच्चों, यदि आप लोगों ने ग्रामर अच्छे से पढ़ा है तो आप कॉमन एरर के हर एक प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं आज की क्लास को स्टार्ट करता हूं और आपको मैं बताऊंगा कि कॉमन एरर के क्वेश्चंस को कैसे आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, किन किन बातों का ध्यान रखना होगा आपको। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट किया जाए। तो देखिए बच्चों, होता क्या है कि यहाँ पे आपको एक सेंटेंस दिया जाएगा बड़ा सा, ठीक है, उसी सेंटेंस को कई भागों में बांट दिया जाता है और आपको बताना होता है कि किस भाग में एरर है। एरर का मतलब क्या होता है, किस भाग में गलती है, ठीक। तो चलिए स्टूडेंट, पहला क्वेश्चन है, I know he is having a lot of books on how to improve English. तो जल्दी से बताइए किस पार्ट में आपको एरर नज़र आ रहा है। I know he is having में, या a lot of books on में, या हाउ टू इम्प्रूव इंग्लिश में, या कहीं एरर नहीं है। जल्दी से बताइएगा, जल्दी से हर एक स्टूडेंट आंसर देंगे। हाँ जी, जल्दी से आंसर दीजिए। तो वेरी गुड, यदि आप लोग आंसर दे रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, देन आप लोगों का आंसर सही है, है ना। तो देखिए यहाँ पर इज हैविंग, इज हैविंग की जगह क्या होगा बच्चों, हैज़ होगा। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि I know he has a lot of books, तो यहाँ ऑनरशिप या अधिकार दिखाया जा रहा है, तो इस केस में हैव या हैज़ का प्रयोग होता है, ठीक है। तो I know he has a lot of books on how to improve English, तो यहाँ पे अधिकार दिखाया जा रहा है, ऑनरशिप दिखाया जा रहा है, तो यहाँ हैव हैज़ का यूज होगा, ठीक है। तो यहाँ पे पार्ट ए वाला सही था, यानी पार्ट ए में आपका एरर था। चलिए अगला क्वेश्चन है। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, the vehicle which is stopped by the policeman contained a number of smuggled watches या नो एरर। अब बता दीजिए इस सेंटेंस में किस पार्ट में एरर है, इस सेंटेंस के किस पार्ट में एरर है बच्चों। पार्ट ए है the vehicle which is stopped, part B है बाय द पुलिसमैन कंटेंट, तीसरा पार्ट है नंबर ऑफ स्मगल्ड वॉचेज, चौथा अगर गलती नहीं है तो आप लोग नो एरर कर सकते हैं। तो बच्चों देखिए यहाँ पे एरर कहाँ है, इज की जगह क्या होगा बच्चों, इज के बदले वाज का प्रयोग होगा। क्यों? क्योंकि देखिए पार्ट बी से पता चलता है, पार्ट बी में जो कंटेंट है उससे पता चलता है कि ये घटना पास्ट की है। तो जब घटना पास्ट की होगी तो यहाँ इज आर का प्रयोग कैसे कीजिएगा, यहाँ पर भी तो वाज वर का प्रयोग होगा। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए सही हो जाएगा। यानी इस सेंटेंस में पार्ट ए में गलती था, ठीक है। तो द व्हीकल करेक्ट क्या होगा, the vehicle which was stop by the policeman contained a number of smuggled watches, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, had you inform me earlier I would have certainly purchase the car from you. चलिए अब आपको बताना है यहाँ इस सेंटेंस में किस पार्ट में एरर है। यदि पार्ट में एरर नहीं है, अगर सेंटेंस सही है तो आप लोग का आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। बट पहले आप लोग चेक कीजिए किस पार्ट में एरर है। तो देखिए पहला पार्ट है had you inform me earlier, दूसरा पार्ट है I would have certainly purchase, तीसरा पार्ट है द कार फ्रॉम यू, चौथा पार्ट है नो एरर। अगर आपको लगता है सेंटेंस सही है तो आंसर डी लगाइएगा। अगर आपको लगता है कि पार्ट ए में गलती है तो पार्ट ए, पार्ट बी में गलती है तो पार्ट बी, पार्ट सी में गलती है तो पार्ट सी। जल्दी से बताइए तो क्या होगा इसका आंसर। तो वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आप लोग आंसर दे रहे हैं ऑप्शन बी, देन आप लोग का आंसर सही है। अब देखिए पार्ट बी में है कि I would have certainly purchase, तो यहाँ पे गलती कहाँ है, एरर कहाँ है, कोई बच्चा बता सकता है? जल्दी से कमेंट कीजिए। तो जल्दी से कमेंट कीजिए यहाँ पे क्या चीज़ का गलती किया गया है, यहाँ पे क्या गलत है। तो बच्चों देखिए यहाँ पे ये आपको दिख रहा है परचेस, परचेस का मतलब क्या होता है, खरीदना। तो यहाँ पे परचेस ना होके परचेज्ड होगा, परचेज्ड होगा। क्यों होगा? क्योंकि बच्चों आप लोग को पता है कि अगर सेंटेंस में हैव हैज़ का प्रयोग किया गया हो, उसके बाद वर्ब का कौन सा फॉर्म आता है, तो वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है, है ना। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन आ जाता है, I knew our college library was run chaotically but only recently did I discover how bad the situation is, no error. देखिए आपको अगर इस सेंटेंस को आप लोगों ने पढ़ा और आपको मतलब भी नहीं पता है ना, अगर आपको इसका हिंदी भी करने नहीं आ रहा है तो भी आप लोग क्वेश्चन को बना सकते हो। बस यहाँ पर आपको ग्रामर का रूल मालूम होना चाहिए बच्चों। अगर रूल मालूम है, नियम मालूम है, तो आप लोग कॉमन एरर के हर एक प्रश्न को कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे अब हम लोग चेक करेंगे किस पार्ट में एरर है। तो पहला पार्ट है I knew our college library was run chaotically, But only recently did I discover how bad the situation is. तो देखिए पहला पार्ट है I knew our college library was run chaotically, ठीक है, इसमें तो मुझे कोई एरर नज़र नहीं आ रहा है क्योंकि घटना पास्ट की है। इसके बाद देखिए but only recently did I discover, इसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है क्योंकि देखिए यहाँ पे वाज है, घटना पास्ट की है, ठीक है, और डिड है तो यहाँ पर भी घटना जो हुई होगी वो पास्ट में हुई होगी। उसके बाद ये देखिए तो how bad the situation is, अब आप ही बताओ ये सब घटना पास्ट की है तो यहाँ पर इज कैसे आ गया, यहाँ पर वाज होना चाहिए ना। आ रही है बात समझ में? हाँ, तो इज के बदले वाज का प्रयोग होगा क्योंकि वाक्य में, सेंटेंस में, अ, जो है पास्ट टेंस का यूज किया गया है, है ना। तो यहाँ इज तो आएगा नहीं, यहाँ पर भी इज की जगह क्या होगा, वाज होगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपके क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है they talk for a while and then they will continue to play the game till tomorrow morning, no error. तो बताइए जल्दी से किस पार्ट में आपको एरर नज़र आ रहा है। तो देखिए बच्चों यहाँ पर पहला पार्ट है वो है they talked for a while, दूसरा पार्ट है and then they will continue to play, तीसरा पार्ट है the game till tomorrow morning, चौथा पार्ट है नो एरर। तो बच्चों जब आप लोगों ने इस सेंटेंस को पढ़ा तो यहाँ आप लोगों ने देखा विल का प्रयोग हुआ है और विल का प्रयोग हम लोग फ्यूचर टेंस में करते हैं, तो यहाँ फ्यूचर की बात कही गई होगी, है ना, फ्यूचर की बात कही गई होगी। और उसके बाद टुमारो, टुमारो का मतलब क्या होता है, आने वाला कल, यानी कहीं ना कहीं ये भी चीज़ फ्यूचर से रिलेटेड है, है ना, फ्यूचर का बात हो रहा है। तो यहाँ पर टॉक्ड आ गया, टॉक कैसे आ गया आप ही बताइए। जब इसमें भी फ्यूचर का बात हुआ है, इसमें भी फ्यूचर का बात हुआ है, तो इसमें पास्ट का थोड़ी होगा, इसमें भी फ्यूचर जैसा ही बात होगा, है ना। तो यहाँ टॉक के बदले, टॉक्ड के बदले क्या होगा बच्चों, विल टॉक होगा, विल टॉक का प्रयोग हम लोग करेंगे, ठीक है। तो आपको याद रखना है टॉक्ड के बदले विल टॉक का प्रयोग होगा क्योंकि इस वाक्य में दो एक्शन है और दोनों ही फ्यूचर में होने वाले हैं। कौन कौन सा, पहला तो they will talk for a while and then they will continue to play, दो एक्शन हुए, है ना। तो आपको याद रखना है बच्चों यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे टॉक्ड की जगह विल टॉक का प्रयोग हम लोग करेंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है we got everything ready for all of them long before they arrived, no error. तो देखिए ये सेंटेंस दिया हुआ है, आपको बताना है इस सेंटेंस में किस पार्ट में एरर है। अगर एरर नहीं है तो आंसर ऑप्शन डी देना है।
तो पार्ट ए है we got everything ready, part B है for all of them, part C है long before they arrive, part D है नो एरर। जल्दी से आंसर बताइए क्या होगा बच्चों। तो वेरी गुड, यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, है ना, ऑप्शन नंबर ए आंसर कर रहे हैं, देन आप लोग का आंसर सही है। तो यहाँ गॉट की जगह क्या होगा, हैड गॉट होगा। क्यों, क्यों होगा ये भी जानना जरूरी है। तो बच्चों एक रूल होता है, रूल क्या है कि यदि सेंटेंस में दो घटनाएँ हुई हों और दोनों पास्ट में हुई हो, है ना, ध्यान से समझना, अगर सेंटेंस में दो घटनाएँ हुई हो और दोनों पास्ट में हुई हो तो पहली वाली जो घटना होती है उसको पास्ट परफेक्ट टेंस में लिखा जाता है और फिर उसके बाद जो घटना होती है उसको पास्ट इंडेफिनिट में लिखा जाता है। तो पहली घटना जो हुई है वो पास्ट परफेक्ट टेंस में लिखा जाता है, यानी वहाँ जो सेंटेंस का स्ट्रक्चर होगा वो होगा सब्जेक्ट प्लस में हैड प्लस में वर्ब थ्री, और उसके बाद जो घटित घटना हुई है उसको हम लोग पास्ट इंडेफिनिट में लिखते हैं, यानी सब्जेक्ट प्लस में वर्ब टू। तो देखिए, तो सेंटेंस को पढ़िए और इससे पता लगाने का कोशिश कीजिए कि यहाँ कौन-कौन सी दो घटनाएँ हैं और कौन सी घटना पहले हुई है और कौन सी घटना बाद में हुई है। तो देखिए, we got everything ready for all of them long before they arrive. तो सेंटेंस का मतलब क्या हुआ, हम लोगों ने, है ना, हम लोगों ने बहुत पहले ही सब चीज़ तैयार कर लिया था उनके आने से पहले। तो यहाँ पे कौन सी घटना पहले हुई है, उनका आना या सभी चीज़ों का तैयार करना, बताइए। तो यहाँ पे we got everything ready for all of them long before they arrive, यानी हम लोगों ने बहुत पहले से ही उनके लिए हर एक चीज़ तैयार कर लिया था उनके आने से पहले, है ना। हम लोगों ने बहुत पहले ही सब चीज़ तैयार कर लिया था उनके आने से पहले। तो उनके आने से पहले ही हर एक चीज़ का अरेंजमेंट हो गया था, हर एक चीज़ की तैयारी हो चुकी थी। तो पहली घटना कौन है बच्चों, वी हैड गॉट एवरीथिंग, यही है ना पहली घटना। तो यहाँ पे गॉट की जगह क्या होगा, we had got everything ready for all of them long, उसके बाद वो लोग आए। तो उसके बाद जो घटना हुई उसको कैसे लिखिएगा, सब्जेक्ट प्लस वर्ब टू। तो अब जाके सही हुआ सेंटेंस का स्ट्रक्चर, समझ में आया। तो पहली जो घटना घटित हुई है तो उसको हैड प्लस वर्ब थ्री कर दीजिएगा और उसके बाद जो घटना घटित हुई है उसको पास्ट इंडेफिनिट में कर दीजिएगा, यानी सब्जेक्ट प्लस वर्ब टू। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यदि वीडियो अच्छी लग रही हो तो एक लाइक जरूर दे देना, बहुत मेहनत लगता है ऐसी वीडियोस को बनाने में।
चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, the secret of his good health lies in the fact that he is getting up before sunrises and has a two mile walk every morning, या नो एरर। तो जल्दी से बताइए इस सेंटेंस में किस पार्ट में आपको गलती नज़र आ रहा है, एरर नज़र आ रहा है। तो देखिए पार्ट ए है the secret of his good health lies in the fact, part B है that he is getting up before sunrises, part C है and has a two mile walk every morning, part D है नो एरर। जल्दी से बताइए, जल्दी से। तो देखिए वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, काफ़ी बच्चों का गलत हो गया है ना। हाँ, तो यदि आप लोग आंसर दे रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, then आप लोग का आंसर सही है। यानी पार्ट बी में बच्चों गलती है। कहाँ गलती है? तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे इज गेटिंग अप की जगह क्या होगा, यहाँ पर गेट्स अप होगा, ठीक है। हाँ, गेट्स अप होगा, गेट्स अप होगा। क्यों? क्योंकि he gets up before sunrises, यानी यहाँ पे वर्तमान की आदत को प्रेजेंट हैबिट बताने के लिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग किया जाता है, है ना। तो वर्तमान की आदत बताया जा रहा है ना कि he gets up before sunrises, यानी वह सूर्य, अ, उगने से पहले, है ना, सूर्य उगने से पहले वो जग जाता है। He gets up before sunrises, है ना। तो यहाँ पर वर्तमान की आदत को दर्शाया जा रहा है, तो यहाँ इज गेटिंग अप नहीं होगा, गेट्स अप होगा, ठीक है। तो पार्ट बी में एरर था, ठीक है, तो पार्ट बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, the old man who is sitting in that room lived here for more than a month but he has never created any problem, या नो एरर। अब जल्दी से बता दीजिए बच्चों इस सेंटेंस में किस पार्ट में एरर है। हाँ जी, तो देखिए पार्ट ए है the old man who is sitting in that room, part B है lived here for more than a month, part C है but he has never created any problem. तो बच्चों जल्दी से आंसर बताइए। तो वेरी गुड, यदि आप लोगों ने पार्ट बी आंसर दिया है देन आप लोगों का आंसर सही। तो देखिए पार्ट बी में एरर है, तो एरर क्या है बच्चों, यहाँ पर लिव्ड, लिव्ड की जगह हैज़ लिव्ड होगा, हैज़ लिव्ड का प्रयोग करेंगे। क्यों? क्योंकि देखिए पार्ट ए में, पार्ट ए में क्या दिया हुआ है, इज सिटिंग, है ना, और पार्ट सी में क्या दिया हुआ है, हैज़ नेवर क्रिएटेड, ठीक है। तो पार्ट ए में इज सिटिंग और पार्ट सी में हैज़ नेवर क्रिएटेड दिया हुआ है। इससे पता चलता है कि वाक्य प्रेजेंट टेंस में है। तो वाक्य जब प्रेजेंट टेंस में होगा तो ये लिव्ड, ये तो पास्ट है, तो इसको भी तो प्रेजेंट में होना चाहिए था ना, तो इसका प्रेजेंट भी बना दीजिएगा आप लोग, तब जाकर ये सही होगा सेंटेंस। तो यहाँ लिव्ड की जगह क्या हो जाएगा, हैज़ लिव्ड, है ना। तो सेंटेंस कैसा हो जाएगा, the old man who is sitting in that room Has lived here for more than a month but he has never created any problem. ठीक है, तब जाकर सेंटेंस सही होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, that two and two always made four can not be doubted, no error. जल्दी से बता दीजिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। That two and two always made four can not be doubted, यानी देखिए पार्ट आपको बताना है कि इस पार्ट में एरर है। That two and two always made four can not be doubted या नो एरर। तो वेरी गुड, यदि आप लोग आंसर दे रहे हैं ऑप्शन बी, देन आप लोगों का आंसर सही है, है ना। तो यहाँ देखिए मैड फोर नहीं होगा बच्चों, मैक्स फोर होगा, मैक्स फोर होगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि आपको मैं बता दूं यहाँ पर मैक्स का प्रयोग होगा क्योंकि त्रिकाल सत्य यानी यूनिवर्सल ट्रूथ के लिए हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग होता है। यहाँ पर त्रिकाल सत्य वाली बात है। यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि दो और दो चार होता है, तो ये तो कल भी होता था, आज भी होता है और आने वाले कल में भी होगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। ये त्रिकाल सत्य है कि दो और दो चार होता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, that two and two always makes four, है ना, कैन नॉट बी डाउटेड। समझ में आया ना, यहाँ पे त्रिकाल सत्य है, इसीलिए हम लोग यहाँ प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग करेंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, he seems to be happy because his parents had come from London to live with him, no error. जल्दी से बता दीजिए इस सेंटेंस में क्या एरर है बच्चों। हाँ जी, तो देखिए पहला पार्ट है he seems to be happy because his parents had come, part B है, पार्ट सी है from London to live with him और पार्ट डी है नो एरर। तो वेरी गुड बच्चों, यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं option number B, option number B answer कर रहे हैं, देन आप लोगों का आंसर सही है। ठीक है, तो यहाँ पार्ट बी में एरर है। पार्ट बी में क्या एरर है, तो यहाँ पर हैड की जगह हैव का प्रयोग होगा। ठीक है, हैव का प्रयोग होगा। ठीक है, तो यहाँ पे हैड के बदले हैव का प्रयोग होगा क्योंकि पूरी घटना में भाव जो है वो प्रेजेंट टेंस का है, प्रेजेंट टेंस का है, है ना। He seems to be happy, वो काफ़ी ज़्यादा खुशी हुआ प्रतीत नजर आता है क्योंकि भैया उसके पेरेंट्स लंदन से आए हैं उसके साथ रहने। ठीक है, तो समझ में आया, आए हैं तो आए हैं यानी हैव हैज़, तो यहाँ पे हैड का तो कोई बात ही नहीं आएगा। ठीक है, हाँ, तो ऑप्शन नंबर बी यानी पार्ट बी में एरर था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है student, Sushma arrived here, did all preparation and then has called on one of her intimate friends, या नो एरर। जल्दी से बता दीजिए किस पार्ट में आपको एरर नज़र आ रहा है। देखिए पार्ट ए है बच्चों Sushma arrived here, part B है did all preparation and, part C है then has called on one of her intimate friends, या पार्ट डी है नो एरर। जल्दी से आंसर कीजिए बच्चों। तो वेरी गुड, यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं बच्चों ऑप्शन सी, देखिए ऑप्शन सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ऑप्शन सी में एरर है, ठीक है। एरर क्या है बच्चों? तो देखिए यहाँ पे पार्ट ए देखिए, पहले पार्ट ए देखिए पास्ट की घटना है, अराइव्ड पास्ट की बात की जा रही है। पार्ट बी में देखिए डिड आ गया है, ये भी पास्ट में हुआ है ये चीज़, है ना। और फिर उसके बाद देखिएगा तो यहाँ हैज़ कैसे आ जाएगा, हैज़ तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का स्ट्रक्चर होता है ना, have has plus verb three. तो यहाँ पर जब ये भी पास्ट में है, ये भी पास्ट में है, तो ये भी तो पास्ट में होगा। तो यहाँ हैज़ की जगह क्या चीज़ का प्रयोग होगा बच्चों, हैज़ की जगह यहाँ पे कॉल्ड आएगा, हैज़ हट जाएगा केवल कॉल्ड रहेगा, ठीक है। हाँ, हैज़ हट जाएगा केवल कॉल्ड आएगा, ठीक है। तो हैज़ कॉल्ड के बदले कॉल्ड का प्रयोग होगा क्योंकि वाक्य में पास की तीनों घटनाओं को एंड से जोड़ा गया है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, nowadays he teaches physics because the teacher of physics has been absenting himself for a month, no error. जल्दी से बता दीजिए इस सेंटेंस में किस पार्ट में एरर आपको नजर आ रहा है बच्चों। पार्ट ए है nowadays he teaches physics, part B है because the teacher of physics, part C है has been absenting himself for a month, part D है नो एरर। तो बच्चों आंसर जो होगा वो होगा पार्ट ए में एरर है, ठीक है। आंसर पार्ट ए हो जाएगा आपका। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे now a days he teaches की जगह क्या होगा, इज टीचिंग होगा। यहाँ पे टीचेस की जगह क्या होगा, इज टीचिंग होगा। अब होगा तो क्यों होगा, क्योंकि देखिए प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस का प्रयोग स्थायी कार्य के लिए यानी परमानेंट एक्टिविटी के लिए होता है, अस्थायी कार्य के लिए नहीं होता है। आई बात समझ में बच्चों? तो जैसे मान लीजिए सूर्य पूरब में उगता है तो the sun rises in the east, तो यहाँ ये परमानेंट एक्टिविटी हुई, स्थायी कार्य हुआ, है ना। सूर्य कल भी उगता था पूरब में, आज भी उगता है पूरब में, और आने वाले फ्यूचर में भी पूरब में ही उगेगा। तो ये परमानेंट एक्टिविटी हुई कि नहीं हुई, स्थायी कार्य हुई, है ना। लेकिन यहाँ पे जो टीचेस होगा, यहाँ पे इज टीचिंग होगा, क्योंकि ये स्थायी नहीं है, ये आपका परमानेंट एक्टिविटी नहीं है, है ना। तो nowadays he is teaching physics, ठीक है बच्चों, हाँ जी। तो यहाँ पार्ट ए में एरर था तो आपका ए आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ स्टूडेंट।
चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, she says that she will take her umbrella in case it will rain, no error. अब देखिए यहाँ पे किस पार्ट में गलती नज़र आ रहा है, किस पार्ट में एरर है। तो देखिए बच्चों, she says that part A हो गया, she will take her umbrella part B हो गया, in case it will rain part C हो गया। अगर एरर नहीं है तो आंसर ऑप्शन डी होगा, ठीक है। बट देखिए यहाँ पे क्या होगा, आपका जो राइट आंसर होगा बच्चों वो होगा ऑप्शन सी, यानी ऑप्शन सी में गलती है। तो यहाँ पर इट विल रेन नहीं होगा, यहाँ पे इट रेन्स होगा। क्या होगा? इट रेन्स होगा। अब होगा तो क्यों होगा, ये सवाल आता है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर आपको याद रखना है कि जब फ्यूचर की दो घटनाओं का जिक्र किया गया हो तो मुख्य क्लोज में फ्यूचर टेंस, मुख्य क्लोज यानी कहने का मतलब जब भी इन केस, इफ, व्हेन आदि से शुरू होने वाले क्लोज आएंगे तो उनके बाद प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस का प्रयोग किया जाता है। समझ में आया? जब भी भी, आ, जब भी दो घटनाएं हुई हों और उस दो घटनाओं में फ्यूचर का जिक्र किया गया हो, यानी फ्यूचर की दो घटनाओं का जिक्र हो तो मुख्य क्लोज में, यानी मुख्य क्लोज इन केस हो गया आपका, उसके बाद इफ हो गया, व्हेन हो गया, इन सबसे शुरू होने वाले क्लोज में प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस का प्रयोग होता है। यानी इन केस के बाद जो भी सेंटेंस आएगा, है ना, वो आपका प्रेजेंट इंडिफिनिट में ही होगा। तो आई बात समझ में? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बच्चों, इट रेन्स हो जाएगा। तो सेंटेंस कैसा हो जाएगा, she says that she will take her umbrella in case it rains, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, the victim tried to tell us what has happened but his words were not audible, या नो एरर। तो जल्दी से बता दीजिए किस पार्ट में आपको एरर नज़र आ रहा है। The victim tried to tell us part A हो गया, पार्ट बी है what has happened, part C है but his words were not audible, part D है नो एरर। तो वेरी गुड, यदि आप लोग आंसर दे रहे हैं ऑप्शन बी यानी पार्ट बी, देन आप लोग का आंसर सही है। तो बच्चों यहाँ पर हैज़ की जगह हैड का प्रयोग होगा। क्यों होगा? क्योंकि विक्टिम ने, क्योंकि विक्टिम यानी शिकारी ने कहना चाहा वह उसके कहने से पूर्व हुआ। यानी यहाँ पर देखिए the victim tried to tell us, victim यानी शिकारी ने जो कहना चाहा उससे पहले घटना हो चुकी है, व्हाट हैड हैपेंड यानी उससे पहले ये घटना हो चुकी है। तो मैंने बताया था कि जब दो घटनाएं पास्ट में हो, है ना, जब दो घटनाएं पास्ट में हो तो पहली वाली जो घटना होती है, पहली वाली जो घटना घटित होती है उसको हम लोग पास्ट परफेक्ट टेंस में लिखते हैं। यानी पास्ट परफेक्ट टेंस का स्ट्रक्चर क्या होता है, subject plus had plus verb three. तो देखिए शिकारी ने कहना चाहा कि उसके साथ क्या हुआ था, व्हाट हैपेंड, है ना, व्हाट हैड हैपेंड, उसके साथ क्या हुआ था, यानी ये चीज़ पहले घटित हो गई है, है ना। तो जब दो घटनाएँ पास्ट में हो तो पहली जो घटित घटना होती है उसको हम लोग पास्ट परफेक्ट टेंस में लिखते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए स्टूडेंट, आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, है ना। तो उम्मीद करता हूँ लास्ट क्वेश्चन का आंसर हर एक स्टूडेंट देंगे। ठीक है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है बच्चों, अब तक तो आप बता दीजिएगा, तो जल्दी से बताइए। क्वेश्चन है his brother has passed high school examination last year. तो देखिए पहला पार्ट है हिज ब्रदर हैज़ पास्ड, दूसरा पार्ट है हाई स्कूल एग्जामिनेशन, तीसरा पार्ट है लास्ट ईयर, चौथा पार्ट है नो एरर। तो जल्दी से बताइए किस पार्ट में आपको एरर नज़र आ रहा है बच्चों। तो वेरी गुड, यहाँ पर पार्ट ए में एरर है। पार्ट ए में क्या चीज़ एरर है, यहाँ पर हैज़ पास्ड की जगह क्या होगा, केवल पास्ड होगा, केवल पास्ड होगा। क्यों? क्योंकि पास्ट की घटना के लिए सिंपल पास्ट टेंस का प्रयोग किया जाता है। तो पास्ट की घटना क्या है, देखिए उसका भाई जो है उसने पिछले साल ही हाई स्कूल पास किया है ना, उसका भाई पिछले साल ही हाई स्कूल को पास किया है, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर हैज़ प्रेजेंट तो लगेगा नहीं, have has present perfect tense का स्ट्रक्चर होता है ना, तो यहाँ पे प्रेजेंट का बात हुआ ही नहीं है, यहाँ पर पास्ट की घटना है, है ना। तो पास्ट की घटना के लिए हमेशा सिंपल पास्ट टेंस का प्रयोग करते हैं, यानी सिंपल पास्ट टेंस कहने का मतलब क्या, subject plus verb two plus object. ठीक है, तो चलिए बच्चों आज की क्लास में इतना ही। यदि क्लास अच्छी लगी हो तो आप लोग अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, जैसे आप लोग देते हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, good night, take care.